महाराना प्रताब अकुबर के खिलाफ लड़े और सैन ने लिहाज से कमजूर होने के बाद भी सिर नहीं जुकाया जितने किस्ते उनके मशूर हैं उतने ही उनके घुडे चेतक के हैं कई किवंदतियां भी सुनाई जाती हैं कॉलेज में हमारे एक मास्टर सहाब तो राणा प्रताब को पढ़ाते हुए भावुक भी हो जाते हैं बताते हैं कि राणा दोनों हातों में भाले लेकर विपक्षी सैनिकों पर तूट पड़ते थे हातों में ऐसा बल था कि दू सैनिकों को एक साथ भालों की नोक पर तान देते थे ये भी कहा जाता है कि मेवाड में लोग सुभा उठकर देवी देवता को नहीं बलकि राणा को याद करते हैं तो चलिए जानते है रहसे टॉक्षों की आज किस वीडियो में वीर महाराना प्रताप के कुछ एहम किस से नमबर च्छै वफदार मुसल्मान ने बचाई थी महाराना की जान 1576 में महाराना प्रताप और अकबर की सैना की बीच ये युद्ध हुआ अकबर की सैना को मान सिंग लीड कर रहे थे बताते हैं कि मान सिंग के साथ 10,000 घुड़ सवार और 1000 पैदल सैनिक थे लेकिन महाराना प्रताप 3000 घुड़ सवारों और मुठी पर पैदल सैनिकों के साथ लड़ रहे थे इस दोरान मान सिंग की सैना की तरफ से महाराना पर जानलेवा हमला किया गया जिसे महाराना के वफदार हकीम खान सूर ने अपने उपर ले लिया और उनकी जान अपनी जान दे कर बचा दी उनके कई बहादूर साथी जैसे भामाशा, जालामान इसी युद्ध में महाराना के प्राण बचाते हुए शहीद हुए नमबर पाँच, हवा से बात करता घोडा चेतक चेतक महाराना प्रताप का सबसे प्रियव घोडा था हल्दी घाटी में महाराना बहुत घायल हो चुके थे उनके पास कोई सहायक नहीं था ऐसे में महाराना ने चेतक की लगाम थामी और निकल गए उनके पीछे दो मोगल सैनिक लगे हुए थे पर चेतक के रफ्तार के सामने दोनों ढीले पड़ गए रास्ते में एक पहाड़ी नाला बहता था चेतक भी घायल था पर चलांग मार कर नाला फान दिया मुगल सैनिक मो ताकते रह गे लेकिन अब चेतक ठक चुका था वो दोड़ नहीं पा रहा था महाराना की जान बचा कर चेतक खुद शहीद हो गया नमबर चार भाई शक्ति सिंग विरूधी हो गए थे फिर प्रेम जाक गया अल्दिघाटी के बाद महाराना जब बचकर कुछ दूर पहुँचे तो उसी समय महाराना को किसी ने पीछे से आवाज लगाई महाराना पीछे मोडे तो उनका भाई शक्ति सिंग आ रहा था महाराना की साथ शक्ति की बंती नहीं थी तो उसने बदला लेने को अकबर की सेना जोयन कर ली थी और जंग के मैदान में वो मुगल पक्ष की तरह से लड़ रहा था युद्ध के दोरान शक्ति सिंग ने देखा की महाराना का पीछा दो मुगल गुड़त सवार कर रहे हैं तो शक्ति का पुराना भाई प्रेम जाग गया और उन्होंने राना का पीछा कर रहे दोनों मुगलों को मार कर उपर भुचा दिया नमबर तीन सारी की सारी जनता थी राना की सैना राना प्रताब का जन्म कुम्भल गड के कले में हुआ था ये किला दुनिया की सबसे पुरानी पहाडियों की रेंज अरावली की एक पहाडी पर है राना का पालन पोशन भीलों की कूका जाती ने किया था भील राणा से बहुत प्यार करते थे और वे ही राणा के आख कान थे जब अकबर की सेना ने कुम्भलगड को घेर लिया तो भीलों ने जम कर लड़ाई की और तीन महीने तक अकबर की सेना को रोके रखा एक धुरगटना के चलते किले के पानी का सोर्स गंदा हो गया जिसके बाद कुछ दिन के लिए महाराना को किला छोड़ना पड़ा और अकबर की सेना का वहां कबजा हो गया पर अकबर की सेना जादा दिन तक वहां टिक ना सकी और फिर से कुंबल गड़ पर महराना का दिकार हो गया इस बार तो महराना ने पडोस के और दो राज्य अकबर से छीन लिये नमबर दो घास की रोटियां जब महराना प्रताब अकबर से हार कर जंगल जंगल भटक रहे थो तो एक दिन पांच बार भोजन पकाया गया और हर बार भोजन को छोड़ कर भागना पड़ा एक बार महराना प्रताब की पत्नी और उनकी पुत्र वदुने घास के बीजों को पीस कर कुछ रोटियां बनाई उनमें से आधी रोटियां बच्चों को दे दी गई और बची हुई आधी रोटियां दूसरे दिन के लिए रख दी गई इसी समय महराना प्रताब को अपनी लड़की की चीख सुनाई दी एक जंगली बिल्ली लड़की के हाथ से उसकी रोटी छीन कर भाग गई और भूग से व्याकुल लड़की के आँसे टपक गए महराना अपने परिवार और सेवकों के साथ बैठकर जो खाना खा रहे हैं उसमें जंगली फल, पत्तियां और जड़े थी जासूस ने बताये कि ना कोई दुखी था ना उदास ये सुनकर अकबर का हरदय भी पसीज गया और महराना के लिए उनके हरदय में सम्मान पैदा हो गया अकबर के विश्वास पातर सरदार अब्दुर्रहीम खान खाना ने भी अकबर के मुख से महराना प्रताब की प्रशिंसा सुनी थी उसने अपनी भाशा में लिखा इस संसार में सभी नाशवान है महराना ने धन और भूमी को छोड़ दिया पर उसने कभी अपना सिर नहीं चुकाया हिंदुस्तान के राजाओं में वही एक मातर ऐसा राजा है जिसने अपनी जाती के गारव को बनाये रखा मुखल सेने के इस प्रकार उनके पीछे पड़ गए थे कॉमेंट में जरूर बताएए